हाय गाइस, इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन isomorphic strings. तो दो स्ट्रिंग्स को isomorphic कब कहा जाता है? जब सारे characters one to one map हों। जैसे यहाँ पर अगर देखें तो ए एक्स के साथ मैप्ड है, तो फिर ए की सारी अकरेंसेस एक्स के साथ मैप्ड होनी चाहिए, ठीक है। बी वाई के साथ मैप्ड है और बी दूसरी बार भी वाई के साथ ही मैप्ड है और सी जेड के साथ मैप्ड है, ठीक है, सी जेड के साथ मैप्ड है। तो ए हर जगह एक्स के साथ ही मैप्ड है, बी हर जगह वाई के साथ ही मैप्ड है और सी जेड के साथ मैप्ड है, ठीक है। जो एक गलती इसमें हो जाती है वो पता है क्या हो जाती है? मैपिंग वन टू वन होनी चाहिए और बाई डायरेक्शनल होनी चाहिए, ठीक है। ए एक्स के साथ मैप्ड है तो ऐसा नहीं हो सकता कि कोई और कैरेक्टर जैसे पी वो भी एक्स के साथ मैप हो जाए, ठीक है। ये वाला पेयर तो आपका isomorphic है, मैं आपको एक ऐसा पेयर दिखाता हूं जो isomorphic नहीं होगा। एक चीज ये तो ऑब्वियस ही है, जैसे ए को एक्स के साथ मैप कर दिया तो हर जगह फिर ए एक्स के साथ ही मैप होगा, बी को वाई के साथ मैप कर दिया तो हर जगह बी वाई के साथ ही मैप होगा, सी जेड के साथ मैप हो गया। जो एक कॉमन मिस्टेक हो जाती है वो ये है कि वन टू वन मैपिंग है, वन टू मैनी नहीं है या मैनी टू वन नहीं है। ऐसा नहीं कर सकते कि मैं यहां पर डी को भी एक्स के नीचे लिख दूं कि देखो वैसे आज सच कोई दिक्कत नहीं आएगी, ए एक्स के साथ, ए एक्स के साथ, ए एक्स के साथ, बी वाई के साथ, सी जेड के साथ और डी भी एक्स के साथ। लेकिन फिर ये तो गड़बड़ हो गया ना कि एक्स तो ए के साथ भी मैप्ड है और एक्स तो डी के साथ भी मैप्ड है, तो वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक केस होता है जो अक्सर बच्चों से मिस हो जाता है। तो इसको देखो हम कैसे करेंगे, ध्यान से देखना कि इस वाले के लिए ट्रू आए, इसके लिए ट्रू आए, लेकिन अगर मैं सी को वाई कर दूं तो फॉल्स आए, क्योंकि वाई आपका बी और सी दोनों के साथ मैप हो गया, ठीक है। तो हम करके देखते हैं इसको। हम क्या करेंगे, दो हैश मैप बनाएंगे, एक नहीं दो हैश मैप बनाएंगे। एक हैश मैप होगा कैरेक्टर वर्सेस कैरेक्टर, वो ये देखेगा स्ट्रिंग वन का कौन सा कैरेक्टर स्ट्रिंग टू के किस कैरेक्टर के साथ मैप्ड है। और एक बनाएंगे कैरेक्टर वर्सेस बूलियन, वो ये बताएगा स्ट्रिंग टू का कौन सा कैरेक्टर यूज हो चुका है। ध्यान से देखिएगा, तो जैसे आपने पहला पार्स किया तो एक्स पहले से यूज्ड नहीं है, तो एक्स के सामने एक तो ट्रू डाल दें और यहां पर ए के सामने एक्स डाल दें। बी आया, ठीक है, बी वाई आए, तो आपने देखा वाई पहले से यूज्ड नहीं है तो वाई को मैप कर सकते हैं बी के साथ, बी के साथ वाई को मैप कर दिया और यहाँ पे वाई को ट्रू लिख दिया कि Y has been used now, string two का वाई यूज हो चुका है। अब दोबारा ए आया तो आपने देखा ए आया है और ए तो पहले से ही मैप्ड और ए एक्स के साथ मैप्ड और इस बार भी एक्स ही आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। ए दूसरी बार आया है, पहले से एक्स के साथ मैप्ड और इस बार भी एक्स के साथ मैप आ रहा है तो कोई मिस्टेक नहीं है, ठीक है। सी और जेड आए तो हमने देखा क्या सी पहले से मैप्ड है, नहीं मैप्ड है। क्या जेड पहले से यूज्ड है, नहीं यूज्ड है, तो जेड को यूज कर दिया और सी के साथ मैप कर दिया। अब बी वाई आया तो पहले देखा क्या बी पहले से मैप्ड है, हाँ जी पहले से मैप्ड है, किसके साथ मैप्ड है, वाई के साथ। इस बार कौन है, वाई ही है, तो पास हो गया। फिर ए को देखा, क्या ए पहले से मैप्ड है? हाँ जी मैप्ड है। किसके साथ मैप्ड है? एक्स के साथ मैप्ड है। इस बार कौन है? एक्स ही है, तो पास हो गया। ठीक है, अब कौन सा केस फेल हो सकता है? दो तरह के केस एनालाइज कराता हूँ क्या फेल हो सकता है। एक तो यहाँ पर एक्स को आप एक्स के बजाय लेट अस से यहाँ पे लिख दें आप डब्ल्यू, तो एक तो ये केस फेल हो जाएगा। और फिर एक और केस फेल करके दिखाऊंगा, जो ये वाला तो ऑब्वियस ही होता है कि ये फेल हो जाएगा, कि ये एक्स के साथ मैप था, अब डब्ल्यू के साथ मैप कर दिया तो फेल हो जाएगा। दूसरा जो नॉन ऑब्वियस केस है उसमें ये हेल्प करेगा। तो दोबारा इसको पास करते हैं। हाँ जी, ए और एक्स आए, क्या ए पहले से मैप्ड है? नहीं है। क्या एक्स यूज्ड है? नहीं है। तो एक्स को यूज मार्क कर दें और ए के साथ मैप कर दें। बी वाई, क्या बी मैप्ड है? नहीं है। क्या वाई यूज्ड है? वाई यूज नहीं है तो वाई को यूज कर सकते हैं, वाई को मार्क कर दें कि वाई हैज बीन यूज्ड और बी के साथ मैप कर दें। क्या ए पहले से मैप्ड है? हाँ जी। किसके साथ मैप्ड है? एक्स के साथ। इस बार कौन है? एक्स है, तो पास हो गया। सी जेड, क्या सी पहले से मैप्ड है? नहीं है, नहीं है मैप्ड। तो क्या जेड यूज्ड है? जेड यूज्ड भी नहीं है, तो जेड को यूज कर लें और सी के साथ मैप कर दें। बी और वाई, क्या बी पहले से मैप्ड है? हाँ जी। किसके साथ मैप्ड है? वाई के साथ। इस बार कौन है? वाई, तो पास है। ए डब्ल्यू, क्या ए पहले से मैप्ड है? हाँ जी मैप्ड है। किसके साथ मैप्ड है? एक्स के साथ। इस बार कौन है? डब्ल्यू, तो फेल है। ठीक है, एक तो इस तरह से फेल हो जाता है कि ए पहले एक्स के साथ मैप था, अब डब्ल्यू के साथ मैप हो गया। दूसरा फेलिंग क्या है? इसमें क्या हुआ है, स्ट्रिंग वन का कैरेक्टर स्ट्रिंग टू के दो के साथ मैप्ड है, एक्स के साथ भी और डब्ल्यू के साथ भी, ये फेलियर है। दूसरा फेलियर ये हो सकता है कि स्ट्रिंग टू का एक कैरेक्टर स्ट्रिंग वन के दो कैरेक्टर के साथ मैप्ड हो। ये वाली फेलियर क्या होगी? ये वाली फेलियर ऐसी है जो मैंने अभी दिखाई थी आपको, अभी अभी दिखाई थी, उसमें तो ये हो गया ना, ए एक्स के साथ भी है और ए डब्ल्यू के साथ भी है, स्ट्रिंग वन का एक स्ट्रिंग टू के दो के साथ मैप्ड है। दूसरी मिस्टेक क्या हो सकती है? दूसरी मिस्टेक ये हो सकती है स्ट्रिंग टू का एक वाई बी के साथ भी मैप और सी के साथ भी मैप है, ये भी मिस्टेक हो सकती है। तो इसको कैसे डिटेक्ट करेंगे? इसमें ये दूसरे वाला, इसमें इस तरफ वाला हैश में आपकी मदद करेगा। तो ए और एक्स आए, ए पहले से मैप नहीं है, एक्स पहले से यूज नहीं है, तो एक्स को यूज कर दिया, ए के साथ मैप कर दिया। बी और वाई आए, बी पहले से मैप नहीं है, वाई पहले से यूज नहीं है, तो वाई को यूज कर लिया, बी के साथ मैप कर दिया। ए एक्स, ए तो पहले से मैप्ड है, एक्स के साथ मैप है, इस बार भी एक्स है तो पास है। सी वाई, सी पहले से मैप्ड नहीं है पर वाई पहले से यूज्ड है, इसका मतलब वाई पहले से यूज्ड है और सी ऑलरेडी मैप नहीं है, तो मतलब वाई पहले किसी और के साथ मैप हुआ होगा, यहां पर वाई बी के साथ मैप्ड है, तो अब सी के साथ मैप होने जा रहा है जो कि अलाउड नहीं है, तो यहां पर फेल हो गए। ठीक है, तो लाइए इसको कोड में लिखें। तो हम इसको कोड में लिखेंगे, दो हैश मैप बनाएंगे। क्या ये तो बनाया हमने स्ट्रिंग वन के कैरेक्टर को स्ट्रिंग टू के साथ मैप करने के लिए। ठीक है, तो ये है मैप वन, और दूसरा हैश मैप मैं क्यों बनाऊंगा, ये देखने के लिए कि स्ट्रिंग टू का कैरेक्टर बचा भी है यूज करने के लिए, जो मैंने अभी आपको दो केस कराए थे।
ठीक है जी। अच्छा एक चीज़ तो पहले ही है, ये सब स्टार्ट करने से पहले अगर दोनों की लेंथ बराबर नहीं है ना तो वहीं से हम लौट जाएंगे। String dot length is not equal to target dot length, तो रिटर्न फॉल्स यहीं से। अगर नीचे आएंगे तो लेंथ तो बराबर है। For int i equal to zero, i less than string dot length, i plus plus. ठीक है, दोनों में से कैरेक्टर निकाल लिया जाए, दोनों में से कैरेक्टर निकाल लिया हमने। अब देखते हैं आ, क्या मैप वन के अंदर ये यूज्ड, मैप वन के अंदर ये mapped already, map one dot contains key, क्या कैरेक्टर वन उसमें ऑलरेडी है? ऑलरेडी है तो मतलब किसी ना किसी कैरेक्टर, किसी ना किसी टारगेट के कैरेक्टर के साथ वो मैप्ड होगा। तो अब हमें ये देखना है कि वो किसके साथ मैप्ड है, जिसके साथ मैप्ड है वो सी एच टू ही है कि नहीं है। अगर वो सी एच टू के साथ मैप्ड नहीं है तो गड़बड़ हो गई। Dot get C H one is not equal to C H two, मतलब स्ट्रिंग वन का कैरेक्टर मैप्ड है ऑलरेडी, और अगर वो सी एच टू के साथ मैप्ड नहीं है तो रिटर्न फॉल्स। दूसरा, अगर वो मैप्ड ही नहीं है, अगर वो मैप्ड नहीं है अभी तक, तो अब उसको मैप कर सकते हैं, पर उसके लिए कैरेक्टर टू का अनयूज्ड होना जरूरी है। तो इफ मैप टू के अंदर कंटेन्स की, कंटेन्स की क्या चीज, कैरेक्टर टू, अगर मैप टू ने ऑलरेडी उसको यूज कर रखा है, सी एच वन का बंदा तो मैप था नहीं, तो सी एच वन के बंदे को सी एच टू के साथ मैप कर सकते हैं, लेकिन सी एच टू का उसके लिए अनयूज्ड होना जरूरी है। तो अगर वो मैप टू में कंटेंड हुआ तो मतलब वो अनयूज्ड नहीं है, तो इसलिए रिटर्न फॉल्स होगा। ठीक है, अगर वो मैप टू में कंटेन नहीं हुआ तो हम क्या करेंगे, मैप वन में ये बोलेंगे कि सी एच वन को सी एच टू के साथ मैप किया जाता है, और मैप टू में ये बोलेंगे कि सी एच टू यूज हो गया है, मैं सी एच टू के सामने ट्रू डाल देंगे कि दिस इज यूज्ड नाउ। ठीक है, अगर कभी कंफ्लिक्ट ना आए तो लास्ट में रिटर्न ट्रू हम कर देंगे। मैं रन करता हूं। पीछा सदाओं का तो चल रहा है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूं आपको मजा आया होगा। मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.